नमस्कार दोस्तों, आज 24 तारीख के शाम को मैं आप सभी से बातें कर रहा हूं और गिन गिन के हमारे पास सिर्फ एग्जैक्टली मेरे हिसाब से दोस्तों, अगर आपका 5 तारीख को एग्जामिनेशन है तो सिर्फ 10 दिन हमारे पास है। तो इन 10 दिनों को कैसे उपयोग करें, किस प्रकार से इसको मैक्सिमाइज करें ताकि हम पे कोई प्रेशर ना हो और वो जो एंग्जाइटी होता है वो कंट्रोल में रहे और हम एग्जाम को भी क्लियर कर पाएँ। मेरे को जो समझ में आता है, जो मैंने आपको कल वाले वीडियो में आप सभी को बताया था, आपको मॉक टेस्ट खरीद लेने चाहिए। कोई भी वेबसाइट से हो, कोई भी कंपनी से हो, मॉक टेस्ट आपके सामने होना चाहिए। मैं उम्मीद करता हूं कि मॉक टेस्ट आपके सामने है और आज आपने कुछ पढ़ाई किया होगा, आज आपने अपना रूटीन कुछ सोचा होगा कि करना क्या है आने वाले 10 दिनों में, आपने कुछ तो किया होगा आज, और शाम को आप मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं। अभी इस वाले स्टेज की बात कर रहा हूं मैं, कल तक का आपको प्लानिंग दे रहा हूं, फिर कल फिर एक वीडियो बनाऊंगा कि कल फिर क्या करना है। जो मॉक टेस्ट आपने उठाया होगा वहां पे पक्का मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस होंगे। मसलन जैसे मैं आप सभी को रेकमेंड करता हूं, आप गाइडली का उठाओ, गाइडली का SBI Clerk का जो पैकेज है उसको खरीद लो आप। अगर आपने खरीदा नहीं है तो फिर लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देता हूं, खरीद लीजिए। उसमें मेरा कूपन कोड लगाइएगा SFY12, तो आपको और एक्स्ट्रा 12% ऑफ दिख जाएगा। आप कोई भी वेबसाइट से कर रहे हो, अगर आपके पास मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस हैं तो आप उसको उठा के सबसे पहले करिए। पता लगना चाहिए दोस्तों कि आज के स्टेज में हम कितना मार्क स्कोर कर रहे हैं, कितना स्कोर कर रहे हैं। कुछ लोगों का हो सकता है कि 100 में से 55 आ रहा हो, कुछ लोगों का हो सकता है 60 आ रहा हो, कुछ लोगों का 80 भी आ रहा हो। तो हम जांचें कैसे, परखें कैसे कि हम सही ट्रैक में हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं, ये बहुत अर्ली स्टेज होगा ये बताना कि जो बंदा 55 स्कोर अभी कर रहा होगा या आज रात को जैसे मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन पेपर लगाएगा और उसका सिर्फ 55 मार्क आता है तो वो बंदा क्वालिफाई नहीं करेगा। ये बड़ा अर्ली होगा बताना, जल्दबाजी होगा। क्योंकि जैसे वार्म अप करते हो ना, जैसे आप मैच खेलने जाते हो, आप पहला ही मैच खेल रहे हो, सुबह सुबह ठंड में खेलने जा रहे हो, तो बॉडी गर्म नहीं रहता है, तो आप परफॉर्म नहीं कर पाते, तो मोटर स्टार्ट होने में टाइम लगता है। तो ये वो चीज़ है। और जिसका 80 आ रहा है, कहीं वो ज़्यादा ही मोटर गर्म कर देगा तो फिर वो कंसिस्टेंसी अपियर नहीं हो पाया तो फिर बड़ा गड़बड़ हो सकता है। तो ये जो पहला एग्जाम होगा, ये ना आपको कैजुअली लेना है, ना आपको सीरियसली लेना है, आप बस देना है करके दे दीजिए, ताकि आपको एटलीस्ट ये तो पता चले कि पिछले 2-4 सालों में कैसे क्वेश्चंस पूछे, पूछे जा रहे हैं। और अगर मैं ये पेपर अगर पिछले साल अपियर कर रहा होता तो मेरे को कितना मिलता आज के स्टेज में विदाउट एनी सीरियस प्रिपरेशन, ये पता होना आवश्यक है। अब मान लीजिए आपका 55 आ गया, अब करूं क्या, क्योंकि आपको कल तक का प्लानिंग मैं आप सबको बता रहा हूं, करूं क्या। जो मॉक टेस्ट आपने दिया है, नो डाउट आपने उसका वीडियो एनालिसिस करो या फिर वीडियो सॉल्यूशन है तो बहुत अच्छी बात है, आपको यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे जो मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन से पूछे गए होंगे, या तो फिर आपने उसका एनालिसिस किया, वो करो।
और ज़्यादा मत सोचो कि 55 है, पिछले साल का कट ऑफ इतना गया, मेरा नहीं हो पाएगा, 10 दिन में क्या ही मिरेकल हो जाएगा, ये नहीं सोचना है। सबसे पहला काम यह है कि आपको सोचना नहीं है। दूसरा काम यह है दोस्तों कि आपको मॉक टेस्ट आपने जैसे दिया उसको बंद कर देनी है। जो आपने खरीदा हुआ है उसको कल से, कल सुबह से लगाना है। अगर आप आज शाम को रात को वीडियो देख रहे हो तो सो जाओ, कल सुबह आप मॉक टेस्ट स्टार्ट करेंगे। मैं आप सबको बताया था कि प्री डिसाइडेड होना चाहिए कि पहले दिन में मॉक वन और मॉक ट्वेंटी, दो दो मॉक टेस्ट एटलीस्ट तो आपके सामने हो जाना चाहिए। कल से आप रीडिंग जो है उस पर ज़्यादा ध्यान दीजिए। रीडिंग का ये मतलब नहीं है कि आपने एक पेपर उठाया पंद्रह पन्नों का या बीस पन्नों का, आज संडे तो कल कल आपको संडे का भी न्यूज़ पेपर मिल जाएगा तो आप उसको उठा के पढ़ते जा रहे हो। नो, ऐसा नहीं करना है। रीडिंग का मतलब यह है दोस्तों कि आपने, आपके पास अगर इंग्लिश का सेक्शनल टेस्ट है तो आप क्या करिए, आप दो चार रीडिंग कंप्रहेंशन को क्वेश्चंस को लगाइए, सेट्स लगाइए और जो रीडिंग टाइप के जो मटेरियल है उन पे ज़्यादा ध्यान दीजिए। ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर आपका मेंस एग्जाम है आरबीआई असिस्टेंट का तो फिर आपको रीडिंग करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बिकॉज आप करंट अफेयर्स के नोट्स पढ़ रहे होंगे। ये सब चीज़ें क्यों? इसीलिए दोस्तों क्योंकि आपको मोमेंटम अभी चलाना है, मोटर आपने अभी भी शुरू किया है, थोड़ा टाइम लगता है, तो ये जो है रीडिंग जो है आपको ज़्यादा ध्यान देना है। तो कल शाम तक, जैसे मैं फिर कल आपके सामने आऊँगा, फिर मैं वीडियो बनाऊंगा, कल शाम तक आपके दो मॉक टेस्ट हो जानी चाहिए। प्लस जो आपका रीडिंग है एटलीस्ट चार पांच आपने रीडिंग कंप्रहेंशन को लगा दिया है, कहीं से अगर आपके पास मटेरियल है तो अच्छी बात है, नहीं है तो इकट्ठा करिए आप, ठीक है। इकट्ठा करने वाला जो चीज़ें हैं इसको पहले कर लीजिए, क्योंकि बाद में जो टाइम होगा ना वो इकट्ठा करने पे ही जाएगा, तो फिर that will be a mess, वो एक मेस हो जाएगा, वो अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। तो <clears throat> ये चीज़ें होनी चाहिए। प्लस मैंने आप सभी को कल भी बोला था, कुछ चैप्टर्स होंगे जैसे आप मॉक टेस्ट लगा रहे हो आपको पता चल जाएगा, करे यार ये मेरे जोनर का क्वेश्चन नहीं है, ये वही वाला पजल है जिसमें हमेशा मैं फंसता हूँ, ये वही वाला पजल है जो मेरे को हमेशा फंसाता है। ऐसे क्वेश्चंस आएंगे, आप उसको फेस भी करोगे, आप उसको बना भी लोगे। कुछ क्वेश्चंस आपसे नहीं बन रहे होंगे, कुछ क्वेश्चंस आपको ज़्यादा टाइम लग रहा होगा। वैसे क्वेश्चंस को थोड़ा, जैसे आपको तो अपीयर करना पड़ेगा मॉक टेस्ट में, अपीयर होने के बाद आपने एनालिसिस भी कर दिया, उसके बाद क्या करिए, दिन भर में ऐसे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करिए, ऐसे क्वेश्चंस को ढूंढिए कहाँ मिलेगा। इसलिए मैं आपसे बोलता हूँ गाइडली का बंडल पीडीएफ कोर्स उठा लो, उसमें टॉपिक टेस्ट मिलेगा, टॉपिक वाइज सेक्शन वाइज सारी चीज़ें मिलेगा। तो जो जिनके पास है ऑलरेडी वो उसको क्या करेंगे, अलग से उसको एक सेट उसको प्रैक्टिस कर लो। लीनियर सेटिंग अरेंजमेंट मेरे को तकलीफ होता है, उसमें दिया हुआ है लीनियर सेटिंग अरेंजमेंट के दो तीन मॉक टेस्ट लगा दो आप, तो डर जो है वो भी मिट जाएगा, प्रैक्टिस भी हो जाएगा और जहनी तौर पे आप तैयार रहोगे, है ना। ये मेरा कहने का मकसद है। कल तक ये प्लानिंग करिए, निश्चिंत रहिए, आप मेरे साथ रहिए, सात दिन तक रहिए, ठीक है, एटलीस्ट सात दिन तक ये जो मैं बता रहा हूँ फॉलो करिए। लास्ट दो तीन दिन मैं आपको आपके हवाले छोड़ दूंगा, आप अपने हिसाब से प्रिपरेशन कर सकते हो। लेकिन अभी जो मैंने आप सभी को बोला, काइंडली प्लीज़ करिएगा इसको, ये टेक्निकलिटी समझिए, मैं आपको गाइड कर रहा हूँ, डेफिनेटली आपका एग्जाम क्लियर होगा। कोई डाउट है मेरे को पूछिए इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे भी जुड़ना ना भूलिए। पहली बार देख रहे हैं, आपको लग रहा है कि हो क्या रहा है इन सब वीडियोज़ में, सात दिन के बाद पता चलेगा आप दोस्त, आप सभी को दोस्तों कि हो क्या रहा है। मिलता है नेक्स्ट वाले वीडियो पे, तब तक ले जय हिंद, जय भारत, शबा खैर, लव यू, अपने सेहत का ध्यान रखिएगा दोस्तों। नमस्कार।